Hello friends, welcome wireless IQ classes में। तो बहुत लोग को ये परेशानी हो रही थी दांतों के बारे में। मेडिकल तो आपके शुरू हो गए होंगे और इस बार मेरा, मेरे भाई का भी मेडिकल लगा हुआ है, मेरा तो सिलेक्शन हो चुका है। तो मैं आपको वीडियो बना के सारी चीज़ बता रहा हूँ कि मेरे दांत कैसे थे, कैसे चेक कर रहा था वो, कैसे नहीं चेक कर रहा था। तो दांतों में अधिकतर लोगों को दांत में, जैसे मैं मैं तो कहता हूँ कि पूरे बॉडी में उसको एक ना एक प्रॉब्लम तो होगी, या तो उसके थोड़े दांत ख़राब होंगे, या तो उसको नौकनी होगी, या तो उसके आई ख़राब होगी, या तो उसके नाक नाक थोड़ी टेढ़ी होगी हड्डी उसकी। तो एक मानव शरीर पूरा फिट बहुत ही कम चांस है कि वो हो पाएगा, उसका एक ना एक पार्ट तो थोड़ा तो उसका डैमेज होगा ही होगा। तो ये मत सोचिएगा, कोई कहता है कि अरे भगवान मेरे पैर क्यों टेढ़े कर दिए, कोई वो कहता है मेरे भगवान आँख क्यों ख़राब कर दी, तो ये तो आपको नहीं सोचना है। और मेरे दांत क्यों छोटे कर दिए, बड़े कर दिए, कीड़े लग गए, तो एक ना एक पार्ट तो उसका कुछ ना कुछ तो ख़राब होता ही है। तो ये मत सोचिएगा कि मैं फेल हो जाऊँगा, आप बढ़िया से जाइएगा। मैंने, मैं भी था तो मैं घबरा रहा था कैसे होगा, लेकिन मेरे भी हल्के पैर में नौकनी थी, तो मैंने बहुत मेहनत करके उसको एक दो महीने तकिया वकिया बाँध के, ईंटा वीटा लपेट के, खूब बढ़िया से एक्सरसाइज करके मैंने अपनी बढ़िया से क्लियर कर दिया और ग्राउंड फिट हो गया। तो दांतों के बारे में आपको सब कुछ पहले बताना चाहता हूँ। दांतों में क्या होता है कि जो कीड़े वगैरह लग जाते हैं तो आप उसमें मसाला वगैरह भरवा लीजिएगा। अगर मसाला आपने नहीं भरवाया, मेडिकल आपका कल है, तो आप मत रहने दीजिए, क्योंकि मसाला भरने में दो से तीन दिन लगते हैं। एक दिन वो साफ़ करेगा, एक दिन कच्चा भरेगा मसाला, फिर पक्का भरता है, तो उसमें ज़्यादा प्रोसेस। लेकिन अगर आपका मेडिकल आप मान लीजिए दस दिन पंद्रह दिन बाद है तो आप मसाला भरवा लीजिएगा, तो उससे क्या होता है वो आपको ज़्यादा फिर कहेगा। अगर मसाला नहीं भरा है तो बोलेगा कि कीड़े कैसे लग गए हैं, क्या खाते थे क्या नहीं। दांत बढ़िया से क्लियर होना चाहिए, दांत आपको बढ़िया। हाँ, तो दांत वात आप लोग बढ़िया से साफ़ करवा के जाइएगा। फिर आपका क्या होता है वो सब कुछ मैंने आपको बता दिया। फिर आपको क्या है, मैंने बोला ना आपके अगर एक दो दांत ख़राब भी हैं तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, आपको पास कर देगा, क्योंकि उसमें जो है कुछ पॉइंट वगैरह बनते हैं। तो मैंने इतना तो मुझे पता नहीं पॉइंट वगैरह के बारे में, अगर आपको मुझे पता लगता है तो मैं आपको बताता रहूँगा। तो घबराना नहीं। जैसे इसमें दांत देखिए क्या है, जैसे ये पीछे करे से आपकी जो अक्ल दाढ़ वाड़ होती है, इसमें क्या है कीड़े वगैरह लग जाते हैं, तो जैसे गंदे वगैरह भी होते हैं, तो गंदे तो आपको साफ़ करवा लेना है। देखो साफ़ करवाने से क्या होगा कि उसको लगेगा कि हाँ दांत वात साफ़ रखता है, ये मसाला वसाला नहीं खाता है। तो दांत साफ़ होने से वो बढ़िया आपको ज़्यादा नहीं देखेगा, एक दो बार देखेगा फिर पास कर देगा। फिर एक के ऊपर होता है दांत के ऊपर दांत चढ़े होना, तो जैसे आगे के एक देखे ना चढ़े होते हैं, तो उसमें भी घबराने के बात नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, वो तो एक वो तो भगवान की वो है, पहले से ही बना है, तो वो भी आपको नॉर्मल है, वो पास हो जाता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा नहीं ऊबड़ खाबड़ होना चाहिए, लेकिन एक के ऊपर एक जो चढ़ा होता है वो नॉर्मल क्लियर हो जाता है।
तीसरे वाले में देखिए आपके जो थोड़े दांत टेढ़े मेढ़े होते हैं, आगे पीछे होते हैं, तो ज़्यादा नहीं होने चाहिए, थोड़े बहुत अगर आपके आगे हैं थोड़े दांत वाँत तो आपको बढ़िया क्लियर कर। जैसे आपका ये टूटा हुआ आगे का दांत है तो इसमें भी घबराना नहीं है, आपको नॉर्मल वो पास कर देगा। तो दांतों के बारे में तो नॉर्मल ही रहना है। अगर आपके बहुत ही ज़्यादा दांत ख़राब हैं तो आप डॉक्टर से चेकअप करवा लीजिएगा, वो आपको क्लियर कर देगा। लेकिन अगर नॉर्मल है तो आपको घबराने की बात नहीं है, आप बढ़िया तरीके से पास हो जाओगे। मेरे भी दांत में एक दो दांत में कीड़े लगे हुए थे, तो पहले तो उसने पूछा कि ये दांत में क्या हो गया, तो मैंने बोला कि कीड़े लग गए हैं, तो बोला कि क्या साफ़ वाफ नहीं रखते थे क्या, तो बस वो आपको क्वेश्चन करता रहेगा, आपको बताता ना सर तो पता नहीं कैसे हो गया, डेली ब्रश करते थे ये है। तो पहले तो मुझे घबराहट हुई कि अगले दिन मुझे री मेडिकल ना लिख दे, लेकिन फिर अगले दिन मुझे वो बढ़िया तरीके से पास हो गया। तो मैं बहुत ही खुश होकर बढ़िया से घर आया, बढ़िया मिठाई विठाई खाई और बांटा सबको। तो आप लोग भी ऐसे ही ग्राउंड फिट होके आओगे, बढ़िया से मिठाई विठाई वहाँ पर बांटना। मस्त आपको इस बार S S C G D में जॉब वर्दी बढ़िया से मिलेगी। आप मस्त पहन के बढ़िया से ट्रेनिंग करके बिल्कुल एक सोल्जर बन के आप अपने गांव आइएगा। आपका नाम आप खुद देखोगे कि आप एक नौकरी मिलने से पहले और नौकरी मिलने के बाद आपको कैसी फीलिंग आ रही है। आप लोग की सब, आपकी भी सब इज्जत करने लगेंगे जो आपकी इज्जत नहीं करते थे। दांतों के बारे में पूरा मैंने बता दिया और बहुत सारे वीडियो मैंने बनाए हैं, तो आप जाके देख सकते हैं, तो सब कुछ बढ़िया तरीके से। तो आज के लिए फिर इतना ही दोस्तों, थैंक यू. मैंने सबको बताया, आप लोग भी कमेंट करिएगा जो भी आपको प्रॉब्लम हो। ओके फिर थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।